नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने channel English dose with ABHI में। तो आप सभी के लिए दोस्तों बहुत ही आपको जानकर हैरानी होगी, लेकिन बहुत ही खास जानकारी और बहुत ही बड़ी खुशखबरी दोस्तों आप सभी के लिए है। और आज की अपडेट हमारी जुड़ी हुई है बिहार शिक्षक भर्ती को लेकर के। दोस्तों जी हाँ, आपको बताना चाहूँगा कि बिहार सरकार की तरफ से दोस्तों आपके बयालीस हज़ार पदों पर दोस्तों नियुक्ति का आदेश दोस्तों अभी अभी जारी किया गया है। स्क्रीन पर आपको नजर आ रहा होगा यह ऑफिशियल जो लेटर मैं आपको दिखा रहा हूं कि बिहार सरकार की तरफ से शिक्षा विभाग, बिहार सरकार प्राथमिक शिक्षा निदेशालय की तरफ से दोस्तों प्रेषक संजय कुमार जी हैं अपर मुख्य सचिव। और आप देख पा रहे हैं कि सभी जिला पदाधिकारी जो भी बिहार के हैं, सभी जिला के शिक्षा पदाधिकारी जो कि बिहार के हैं, सारे के सारे अधिकारियों को दोस्तों ये लेटर इशू किया गया है। तो खास अपडेट आप सभी के लिए तुरंत के तुरंत दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को टच करें ताकि भविष्य में भी आपको इस तरह की अपडेट मिलती रहे। तो आइए इसको आगे बढ़ाते हैं और आप देख पा रहे हैं कि विषय है शिक्षक नियोजन 2019-20 के प्रथम, द्वितीय व तृतीय चक्र के उपरांत चयनित अभ्यर्थियों को नियुक्त पत्र निर्गत करने के संबंध में। जी हां, बयालीस हजार अभ्यर्थियों को दोस्तों यहां पर दिया जाएगा नियुक्त पत्र बहुत ही जल्द। तो आइए इस खास अपडेट को आगे बढ़ाते हैं और आपको पूरा विस्तार पूर्वक समझाते हैं क्या है पूरा मामला। तो आइए दोस्तों सुन समझते हैं। महाशया महाशय, उपर्युक्त विषय प्रसंग के अधीन अधिसूचना के संबंध में कहना है कि बिहार पंचायत प्रारंभिक शिक्षा जो भी शिक्षक सॉरी नियोजन एवं सेवा शर्त नियमावली 2012 और बिहार नगर प्रारंभिक शिक्षक नियमावली 2012 पर समय समय पर जो भी संशोधित नियमावली है उसके अंतर्गत शिक्षक नियोजन 2019-20 के प्रथम, द्वितीय और तृतीय चक्र की समाप्ति के उपरांत नियोजन इकाइयों द्वारा प्रारंभिक विद्यालयों में उपलब्ध कोटिवार रिक्त के अनुसार चयनित अभ्यर्थियों को नियुक्त पत्र दिनांक 23 फरवरी को दिए जाएंगे। बड़ी अपडेट आप सभी के लिए दोस्तों, ट्वेंटी थर्ड ऑफ फेब को दोस्तों दिए जाएंगे नियुक्ति पत्र। तो आपको और भी बता दें कि क्या है पूरा महत्वपूर्ण मामला, उसको भी समझा देते हैं। उक्त नियमावली के अनुसार नियोजन इकाई के को पदों की संख्या के अनुरूप चयनित अभ्यर्थियों को समिति के सदस्य सचिव के हस्ताक्षर से निबंधित डाक द्वारा नियुक्त पत्र भेजा जाना है। साथ ही आपको बता दें कि पदस्थापन के विद्यालय में योगदान हेतु 30 दिनों का समय निर्धारित किया गया है, जो नियुक्त पत्र में उल्लेखित होगा और संबंधित विद्यालय के प्रधानाध्यापक या प्रधान शिक्षक से यह अपेक्षा की जाती है या अपेक्षित होगा कि नियुक्त पत्र की संपुष्टि नियोजन इकाई से कराने के उपरांत अभ्यर्थियों का योगदान स्वीकृत करेंगे। आइए अब आपको और भी कुछ महत्वपूर्ण आप सभी के लिए दोस्तों जो बिंदु हैं उनको भी समझा देते हैं कि चयनित अभ्यर्थियों को विद्यालय का आवंटन पारदर्शी माध्यम से करने के संबंध में जो निर्देश दिए गए हैं उनसे संबंधित आपको सारी महत्वपूर्ण बातें मैं समझाने वाला हूं। पहला पॉइंट, चयनित अभ्यर्थियों को विद्यालय का आवंटन उसके अधीक्षा चॉइस के आधार पर दोस्तों किया जाएगा। पहला पॉइंट बड़ी अपडेट आप सभी के लिए है दोस्तों। यदि आपको पसंद आ रही है दोस्तों ये प्रयास, यदि न्यूज़ आपको लगती है कि मैंने आपको सही अपडेट अभी तक दी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके शेयर कर दें। तुरंत के तुरंत दोस्तों इसको जितना भी अपने साथियों तक पहुंचाना है पहुंचाइए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर टच करिए। तो सेकंड पॉइंट है, पंचायत नियोजन इकाई को छोड़कर अन्य सभी जितनी भी नियोजन इकाई हैं उनके स्तर पर अधीक्षा हेतु स्थल पर चयन किया जाएगा। इसकी सूचना जिला के जो एनआईसी है उसकी वेबसाइट पर नियुक्त पत्र के विवरण के लिए निर्धारित तिथि से कम से कम तीन दिन पूर्व आपको उपलब्ध कराना अनिवार्य होगा। इसका दायित्व संबंधित नियोजन इकाई के सदस्य सचिव की होगी। तीसरा पॉइंट आपको बता दें कि पंचायत नियोजन इकाई हेतु अधीक्षा के लिए स्थल का निर्धारण संबंधित प्रखंड के प्रखंड पंचायत अधिकारी पदाधिकारी द्वारा प्रखंड शिक्षा पदाधिकारी एवं प्रखंड विकास पदाधिकारी से समन्वय स्थापित करते हुए किया जाएगा। इसकी सूचना जिला के जो भी वही एनआईसी की वेबसाइट रहेगी उस पर निर्धारित दिन से तीन दिन पहले, कम से कम तीन दिन पहले आपको उपलब्ध कराने की यहाँ पर इनको दायित्व दिया गया है प्रखंड पंचायत अधिकारी जी को। अब आपको बता दें कि अगला पॉइंट आप सभी के लिए दोस्तों आप देख पा रहे हैं, ये खास अपडेट आप सभी के लिए है दोस्तों कि जिन नियोजन इकाई में चयनित अभ्यर्थियों को नियुक्त पत्र वितरित किया जाना है उस नियोजन इकाई से संबंधित विद्यालयवार रिक्त का प्रकाशन जिला के एनआईसी के वेबसाइट पर नियुक्त पत्र के विवरण के लिए निर्धारित तिथि से कम से कम तीन दिन पूर्व संबंधित जिला शिक्षा पदाधिकारी द्वारा किया जाएगा और नियोजन इकाई के द्वारा नियुक्त पत्र के विवरण पत्र जो दिवस है उस पर सूचना पट पर प्रकाशित करना भी अनिवार्य होगा। तो दोस्तों जैसा आप देख पा रहे हैं कि ये सारा का सारा आप देख पा रहे हैं कि ये बड़ी अपडेट आप सभी के लिए, इसमें कुछ और भी बिंदु हैं जिनको आप चाहें तो आपको क्या करना है कि आप तुरंत के तुरंत चैनल मेरे जो Telegram ग्रुप है उसमें जाइए, आपको वहां पर इसका PDF मिल जाएगा, डाउनलोड करके एक बार आप फिर से इसको देखिएगा। फिलहाल मैं आपको बता दूं कि नियुक्त पत्र निर्धारित करने से पूर्व भी ये भी आवश्यक होगा कि चयन सूची में अंकित जो भी में उसके अंक रहेंगे उनका एनआईसी पोर्टल पर प्रकाशित अनुमोदित मेधा सूची एवं अंक पत्रों से मिलान कर लिया जाए। ये सारी बातें मतलब एक तरह से काउंसलिंग का जो भी डेटा है आपका एक बार फिर से मैच किया जाएगा और सारी की सारी महत्वपूर्ण बातें यहाँ पर और भी बताऊंगा आपको, इसलिए अंत तक मेरे साथ जरूर बने रहिएगा। आपको बता दूं कि जो नियुक्त पत्र का प्रारूप है उसको उसमें वांछित सूचनाएं भर करके आपको छह प्रतियों में तैयार किया जाएगा और नियुक्त पत्र विवरण दिवस पर उसकी एक प्रति चयनित अभ्यर्थी को दे दी जाएगी। मतलब छह प्रतियां उसकी तैयार करी जाएंगी और उसमें से एक आपको दी जाएगी। नियुक्त पत्र वितरण दिवस पर उसकी एक प्रति चयनित अभ्यर्थी को देने के बाद में नियुक्त पत्र की एक प्रति जो भी डाक से संबंधित अभ्यर्थी को भेजना भी आवश्यक होगा। दोस्तों आपको बता दें कि एक एक प्रति जो नियुक्त पत्र के है विद्यालय के प्रधानाध्यापक या प्रधान शिक्षक के साथ साथ प्रखंड शिक्षा प्राधिकारी जो आपका रहेगा और जिला शिक्षा प्राधिकारी जो आपका रहता है वहां पर एक एक प्रति दोस्तों दी जाएगी। तो ये सारी की सारी महत्वपूर्ण बातें हैं आप सभी के लिए। उम्मीद करता हूं जो भी आप तक मैंने पहुंचाई है वो आपको समझ में आई होगी। और जैसा आप देख पा रहे हैं इसका एक फॉर्मेट आप सभी के सामने आ चुका है। उसके बाद आपको बताना चाहूँगा, जैसा आप देख पा रहे हैं अपर मुख्य सचिव जी के द्वारा दोस्तों ये जारी किया गया है। आपको बता दें नीचे आप देख पा रहे हैं कि यहाँ पर कुछ अभ्यर्थियों की कोटि दी गई है, उसको भी अच्छे से देख लीजिएगा। तो ये सारी महत्वपूर्ण बातें, शपथ पत्र का प्रारूप आप सभी के लिए मैं यहाँ पर आपको दिखा दूं कि शपथ पत्र का प्रारूप भी इसमें अटैच्ड है, तो उसको भी दोस्तों आप क्योंकि आपके काम आएगा। यहाँ पर आपको सारा भरने के बाद में सेल्फ अटेस्ट करना पड़ेगा। यहाँ पर जैसा आप देख पा रहे हैं कि ये सारे के सारे यहाँ पर आपको भरने के बाद यहाँ पर अपना नाम और हस्ताक्षर करने पड़ेंगे। यहाँ पर एक आपका फोटो पेस्ट किया जाएगा और सारा डेटा आप ही का फिल करना पड़ेगा आपको। तो ये सारी महत्वपूर्ण बातें, जितनी भी अपडेट है आप सभी तक मैंने पहुंचाने की कोशिश की है। यदि प्लीज़ आपको पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करके शेयर जरूर कर दें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर टच करें ताकि भविष्य में भी ऐसी खास अपडेट आपको जरूर मिलती रहे। तो बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, आप सभी को अंत में एक बार फिर से बधाई भी दूंगा यदि आप मेरी वीडियो देख रहे हैं जिनका चयन हुआ है उन सभी के जो नियुक्त पत्र उनको मिलेगा उसके लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत बधाई। इस वीडियो के अंत तक बने रहने के लिए आप सभी का धन्यवाद। आप सभी का दिन शुभ हो।